हलो दोस्तों वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि हमारी बाइक से जो लॉगिंग साउंड आने लगता है उसको कैसे ठीक करें बॉल्ब किलिरेंस बढ़ जाता है जिसके विए से बाइक से अबाज आने लगती है बॉल्ब किलिरेंस कैसे अज्जेस्ट करना है बो मैं आपको बाइक की अबास सुना देता हूँ तो दोस्तों इस तरह की अबाज आने लगती है हमारे बाइक की अबाज और बढ़ जाती है जैसे होता का है कि हमारी बाइक का हाई रपीम पे पावर लॉस हो जाता है मतलब जब बाइक की स्पीड बें चलाते है तो पावर कम लगने लगता है वो कुछ टाइम बाद बाइक के हेड से आवा जाने लगती है इसमें होता ही है कि हमारी बाइक के हेड में केम सॉप्ट रहती है जिसमें रॉकल लगी हुई रहते हैं और जैसे ऐसे बो घिसते हैं तो बाल्ब का जो क्लिरेंस स्पिस रहता है वो बढ़ जाता है उस स्पिस बढ़ने की बज़े से हमारी बाइक के हेड से आवा जाने लगती है इससे हमारी बाइक का एंजन साउंड पीडियूज काने लगता है पावर लाउस हो जाती है बाइक की और मालिज भी कम हो जाता है तो इसको ठीक करने के लिए ball के clearance को adjust करते है तो यह problem ठीक हो जाती है तो इसके लिए आपको अपनी bike का जो tank वगरा है इसको remove करना पड़ेगा और bike का head के cap open करना पड़ेगा उसके बाद आप ball clearance को adjust कर सकेंगे तो यह ball यह देखिए bike के head का cap है cap open करके यहाँ से ball clearance को adjust कर देंगे कई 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 bike में पूरा यह open नहीं करना पड़ता है इंजन भी नीचे रहता है उसका head नीचे ही लगा हुआ रहता है तो बहाँ आप डारेक्ट ही कर सकते हैं उसमें cap लगे रहते हैं छोटे छोटे तो पर चार cap देना impossible था इसलिए यह पूरा एक बड़ा cap दे दिया है पूरा तो इसको open करते हैं जिस बाइक में चार बॉल्ब रहते हैं उनके लिए ऐसा cap प्रवाइड किया जाता है और जिन में दो बॉल्ब लगे रहते हैं एक intake का और एक आउटेक का exhaust वाला तो उनके लिए रहते हैं पलसर 220 में देखोगे आप तो बहां पर दो कैप रहते हैं आपको पूरा open करने की जरूरत नहीं है आप दोनों केप को open करके adjust कर सकते हैं यह फोर वाल्ब वाली बाइक है तो इसको कैसे करना है इसी तरह से दो वाल्ब वाली वाइक का करेंगे तो सबसे पहले तो और आउट्टेक के बॉल्ब को adjust करेंगे यहां से open करके यहां पर जो मैगनेट लगी रहती है उस पर टी लखा हुआ रहता है तो यहां से open करके आप देख सकते हो कि टी है या नहीं आप बाइक को गेर पे डाल की वील को घुमाओगे तो यहां पर टी आ जाएगा पिस्टन टॉप पे रहने चाहिए उस condition में नहीं तो आप किक का यूज करके भी यहां पर टी कर सकते हो यहां मैं आपको अंदर देखा देता हूँ यहां मैगनेट लगी रहती है तो उस पर टी लखा हुआ रहता है उस condition में पिस्टन टॉप पे रहता है यह देखिए वील को घुमाखे टी कर लेंगे नहीं तो अगर आपकी वाइक में पूरा इस तरह उपन करना पड़ता है कई-कई वाइक में यह ट्रांस्पेरेंट रहता है तो आप बिना उपन करें भी देख सकते हैं जिस वाइक में जैसा दिया हो यह आप दिख सकते हैं एक्जॉस्ट के व दिख सकते हो जिस वाइक में यह पूरा उपन नहीं होता है तो बहां से दिख सकते हो कहीं से भी आप दिख सकते हो पिश्टन टॉप पे होना चाहिए उसके बाद बॉल्व को एज़स्ट करना है यहां पर दिख सकते हो टी लखा हुआ है लख अलब क्लीरेंस एज़स्ट करने के लिए सबसे पहले जो रॉकर आर्मे में इज़स्टर लगे रहते हैं उनको लूज़ करना पड़ता है तो यहां पर बॉल्ट लगे रहेंगे दो लो यह दूफ निलेड करेंगे तो दो बॉल्ट राएंगे जिस बाइक में एक वाल टूल्स लगते हैं इस पेशल टूल्स में आपको दिखा देता हूं कैसा कुछ इस तरह का लगता है यह देखिए इसमें चौकर बना रहता है यह इसके पकड़ने के काम आता है जो इसका स्क्रू रहता है उसको पकड़ने के लिए और इसमें फ्रूर नट रहता है तो इससे वो टाइट हो जाता है फ़ायनली तो इससे पहले दोनों को लूज करणे कि बराबर बठाने के है इसमें कितना रहता वह मैं आपको दिखा देथा हूं पल्सर में रहता है पॉइंट जीरो फाइब HIM कि यह आप देखें इलिड के बॉलन का है पॉइंट 05 एम मतलबvenant 2002 इंचेस इतना रहता है Pulsar Bike के लिए हर वायक में अलग-अलग रहता है तो आपकी जैसी वायक हो आप उसका सर्च करके उसको Adjust कर सकते हैं तो यहां देखिए में, 0.05 mm इनलेट के वाल्ब के लिए Adjust कर रहा हूं कैसे कर रहा हूं आप देख सकते हैं दोनों को पहले इस पर देखिए इस तरह फुल टाइटनिंग करना है इसको इतना टाइट करना है कि यह जो पत्ती है वो सिलाइड हो सके उसकी उपर टाइट कर देंगे तो वो एकदम दफ जाएगी आपको इतना करना है कि वो इसकी उपर बि दोनों वल्व के नीचे कर देंगे यहां से उसको औजेस्ट करेंगे यह देखिए इस तरह इतना रहने चाहिए कि इसलाइड वहे शुर्थ सके भी यह ठीट होएगा कि थोड़ी सी इसको करतेование या डीजी सुलाइड हो रही है दोनों वॉल्व के तोह इन्व मिंदा यह कि एकदम है उसका क्लिरेंस इतना करणा कि आराम से स्लाइड हो से अगर आप सही цент करें गलाएंगे तो आपकी बायक जो इंजन का साउन्ड बों चला जाेगा रुचाई तॲ मैंदे का ने रहे तो आपको यह बहुत ही ध्यान से करना है काम यह मैंने आपको पलसर के लिए तो बता दिया पॉइंट 05 mm इंलेट के लिए और दूसरी वाइक अगर आपकी कोई और कंपनी की तो आप उसके लिए सर्च कर सकते हैं और जतना भी उसमें लगता है उसको उसको अध्यत्र करते कई वाइक में तो नीचे इंजन रहता और क्याप लगे रहते हैं तो बहां से अभी छिस कर लेते हैं लेकopard macht कर करने की वारcida देख सकते के सालें सब्सक्राइब, तो इनकों इसी तरह एजयेस्ट करेंगे लेकिन इनका जो क्लियरेंस रहता है, वो अलग रहेगा, इनका क्लियरेंस किटना रहेगा और मैं आपको बता देता हूं इसका रहेगा पॉइंट वन जीरो एमेम पॉइंट जीरो बन एमेम इसका क्लियरेंस रहेगा यह देखिए कि अभी मैं आपको क्लियरेंस देखाता हूं पहले यह देख सकते हूं आपके लिए पॉइंट जीरो जीरो फॉर इंचेस मतलब पॉइंट बन जीरो एमेम इतना आपको रखना है डिस्क्रिप्शन में मैं यह लिख दूँगा पल्सर वाइक के लिए जो रहेगा वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा तो आप बहां से एकदम देख सकते हैं कितना एक्जेक्ट लिए कैसे करना है वह आप देखी रहे हैं बॉल्ब के उपर जो रॉकर आर्म लग नहीं कहलाता है हर ne square और आप उसको एजिस्ट करें यह देखिए कर दिये हैसे अभी दोनों को एज्छर्ट कर दिया हैं कि तो टार आइट कर देते हैं टारइड कर देंगे तो यह पानल काम हो जाएगा इसका जितना इसको रोखना उतना वह ओ जायगा और हर ङाएक में करने की बाइक कर नंडर संद्य दू तो चला जाएगा साथी में आपकी बाइक बाइक हाइब्स पर पावर करती है तो वो प्रावर भोड़नों की शॉल WE कर सकते हैं इस तरह कि जग चल्चे कर देखेए तो दूनों जस्तुप को अपनी पोजिशन पर कर देंगे और पार्ट का करके देखलेंगे कि कि कैसा है ondy टोस्तो इसी तरह की वीडियो के लिएँ चैन्ग को साथ बूलए साथ ही मेंकर आपको कोई problem रहती है तो आप comment कर सकते हैं तो जिसकी जैसी भाइक रहे हैं उसके according adjust कर देंगे और पूरा pack कर देंगे पॉर्सर वाय के लिए बौल्व क्लिरेंस रखेंगे intent के बौल्व के लिए रखेंगे 0.002 inches मतलब 0.05 mm और outlet के बौल्व के लिए रखेंगे जो की silencer की तरफ रखा रहेगा तो इसके लिए रखेंगे 0.004 inches बब 0.10 mm 0.50 mm रखेंगे सालेंसर की तरब और इसको एज़स्ट करने के बाद बाइक को एज़ेट स्पैक कर देंगे और यह जो मैंने आपको टेप बॉल्ब क्लेरेंस बताया है यह पलसर बाइक के लिए है जो की पलसर 185, पलसर 150 पलसर 180, पलसर 220 के लिए रहेगा अब मैं आपको बाइक का साउंड सुना देता हूँ बाइक के इंजन का साउंड आप पहले जैसा हो गया है और बाइक के हाई आर्पियम पे पावर लॉस्ट की जो प्रावलम थी बो भी सॉल हो गई है तो आप भी अपनी बाइक के इसी तरह से बॉल्ब के लिए रेंज सेजेस्ट कर सकते हैं और इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले साथ में अगर आप कोई प्रावलम रहती है तो आप कमेंट कर सकते हैं हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले दोस्तों